हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? आशा करते हैं अच्छे होंगे। आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं आज की प्रैक्टिकल क्लास के बारे में। हमारी इस प्रैक्टिकल क्लास आज की जो पहली क्लास है ये बड़ी यूनिक होने वाली है। इस क्लास में हम आपको प्रैक्टिकल संबंधी नॉलेज देंगे, जिसमें आपको कंप्यूटर स्टार्ट करना हुआ, कंप्यूटर ऑफ करना हुआ, आ, तो ये चीज़ें हुई। साथ ही साथ हम आपको जो डेस्कटॉप स्क्रीन है इसमें माउस का लेफ़्ट क्लिक हुआ, राइट क्लिक हुआ, ये बताएंगे आपको। किसी भी प्रोग्राम में पहुंचना हुआ, उससे बाहर निकलना हुआ, ये बता दीजिएंगे। और साथ ही साथ जैसे हमें कई बार अपने जो डेस्कटॉप का वॉलपेपर होता है उसको भी चेंज करना होता है, तो वो भी हम आपको चेंज करना बताएंगे। और बहुत सारी चीज़ों पे आज बात होने वाली है, तो वीडियो को एंड तक देखें। तो आशा करते हैं आज की वीडियो आपको पसंद आने वाली है। तो बिना समय गवाए हम वीडियो को शुरू करने वाले हैं। तो जैसा कि आप देख सकते हो कि आ, हमारे पास जो डेस्कटॉप स्क्रीन है इसमें हमने आपको सबसे पहले बता देते हैं कंप्यूटर को ऑन और ऑफ़ कैसे करते हैं। तो सबसे पहले हम आपको बताते हैं कंप्यूटर आ, जब हमारा ऑन रहता है तो उसको हम शट डाउन कैसे करते हैं। शट डाउन करने की जो पूरी प्रोसेस होती है उसमें जितने भी ऑप्शंस होते हैं उनको हम आपको सारी चीज़ें बताएंगे। तो यहाँ पे जैसे कि आपको एक लास्ट में एक आइकन दिख रहा है, ये एक बटन होता है, इसका नाम होता है स्टार्ट बटन, ठीक है ना। याद रखिए इसका नाम होता है स्टार्ट बटन। तो आपको स्टार्ट बटन पर सिंपली अपने माउस के द्वारा क्लिक कर लेना है, लेफ्ट क्लिक करना है माउस से। जैसे आप माउस से लेफ्ट क्लिक करोगे तो आपके सामने बहुत सारे आइकन्स हो जाएंगे। इसमें आपको कुछ भी नहीं करना है, परेशान होने की आवश्यकता नहीं है। जस्ट सामने आप देखेंगे साइड में तो आपको यहाँ पर शट डाउन लिखा आ जाएगा। शट डाउन का मतलब होता है कंप्यूटर आपका पूरी तरह से बंद हो जाएगा, मतलब कंप्यूटर जो आपका ऑफ हो जाएगा। तो अब आपको इसको दोबारा से ऑफ़ करने की ज़रूरत नहीं होती। कई बार क्या होता है, कुछ लोग यहाँ से और भी सारे ऑप्शंस को यूज़ कर लेते हैं, तो कंप्यूटर ऑफ होने के बजाय लॉक हो जाता है या लॉग ऑफ हो जाता है। तो बहुत सारे ऑप्शन है, जैसे कि इसमें दिख रहा है स्विच यूज़र हुआ, लॉग ऑफ हुआ, लॉक हुआ और रिस्टार्ट हुआ और स्लीप हुआ। तो मान लो कि अगर हमें आपको वन बाय वन बता दें, जैसे हमें स्विच यूज़र है, स्विच यूज़र का यूज़ जो होता है वो बेसिकली अगर आपको जैसे आपने अपने कंप्यूटर सिस्टम में दो यूज़र बना के रखे हैं या फिर दो से अधिक बना के रखे हैं, एक यूज़र से आप दूसरी यूज़र पर आईडी को ओपन करना चाहते हो और उसमें अपना जो भी पड़ा हुआ डेटा है यूज़ करना चाहते हैं, तो ईज़िली आप उसको कर सकते हो। उसको करने के लिए आपको कुछ नहीं करना है, सिंपली आपको जैसे स्विच यूज़र है इस पर क्लिक कर देना है। तो स्विच यूज़र से आपको देख सकते हो हाँ ये देखिए, तो आपके यहाँ पे यूज़र बने हुए आ चुके हैं। देखिए एक यूज़र ये है, एक यूज़र ये है, दोनों यूज़र हैं। अभी हम इस लॉग ऑन यूज़र पे वर्क कर रहे थे, गेस्ट वाला। एक हमारा ये यूज़र है, इस पे भी हम वर्क करते हैं। इस पे आप देख सकते हो, क्लिक कर किया जैसे मैंने ही, तो इस पर पासवर्ड आ गया है, मैंने इस पर जो है पासवर्ड दिए रखा है। अब हम इसकी जगह दूसरा आपको दिखा देते हैं। अगर मान लो ये पासवर्ड वाला हमें ना यूज़ करना है, कोई दूसरा यूज़र हमें यूज़ करना है, तो इस यूज़र को स्किप करने के लिए हमें स्विच यूज़र पे क्लिक करना होगा, या फिर हमें इसे ऑन जो है वर्क करना है तो इस पर ईजिली हम जो है पासवर्ड डाल के अपना आगे बढ़ के अपना ऑन कर सकते हैं। तो अभी हम स्विच यूज़र पर क्लिक करेंगे और देख सकते हैं वापस आ गए। अगर हमें जो है नेक्स्ट पे भी अगले मतलब स्विच यूज़र के द्वारा हमें दूसरा यूज़र भी ऑन करना है तो उसको भी कर सकते हो। कैसे? जैसे हम मान लो कि ये वाला हमारा यूज़र है गेस्ट नाम से, इसको चला रहे थे अभी, इसको ऑन कर लेते हैं एक बार। देखिए जैसे हमने क्लिक किया तो यहाँ पे आपको देख सकते हो वापस से हम वहीं पे आ गए। इसको थोड़ा साइड कर लेते हैं। तो देखिए हमने कितने ईजिली आपको एक ऑप्शन के बारे में समझा दिया। दूसरा ऑप्शन देख लेते हैं उसी का। तो ईजिली हमें लेफ्ट क्लिक करना है माउस से स्टार्ट बटन पे, और यहाँ पे अगला ऑप्शन है हमारा दूसरा लिखा है लॉग ऑफ। लॉग ऑफ होने के बाद आपका जो जो भी आप इस पर वर्क कर रहे होंगे वो सिस्टम आपका लॉग ऑफ हो जाएगा, मतलब ऑफ हो जाएगा, प्रॉपरली बंद नहीं होगा। जैसे कि हम इस पर लॉग ऑफ पे क्लिक करेंगे तो ये ऑफ हो जाएगा। देखिए ये लीजिए लॉग ऑफ हो चुका है हमारा सिस्टम। अगर हमें इसको दोबारा से ऑन करना है तो दोबारा से ऑन करने के लिए देखिए वही हमें गेस्ट वहाँ यूज़र पे लेके आया है। अब हम यूज़र से जाके यहाँ से भी स्विच कर सकते हैं और स्विच यूज़र से भी स्विच कर सकते हैं, लेकिन इस प्रोसेस में आपका जो पुराना यूज़र था वो प्रॉपरली बंद हो जाएगा काम, और आप दूसरे यूज़र पे ईजिली स्विच कर सकते हैं। और डायरेक्टली आप जैसे गेस्ट अभी हम चला रहे थे इसको दोबारा से फिर से ऑन कर लेते हैं तो ईजिली हम ऑन भी कर लेंगे इसको। तो ये हमारे पास तरीके हैं। ये लीजिए, तो हमारा फिर से सिस्टम ऑन होके तैयार हो चुका है। ये लीजिए, ये हमने अपना आइकन सेट कर लिया, वापस से आ जाते हैं। अब हमारा इसी में अगला ऑप्शन है, इसी में स्टार्ट बटन पे क्लिक करेंगे और फिर हमारे पास लॉक ऑप्शन है। लॉक पे क्लिक करेंगे तो हमारा सिस्टम लॉक हो जाएगा। कैसे? क्लिक करेंगे, लॉक हो गया। जस्ट लॉक होना मतलब आप जैसे कोई भी वर्क कर रहे हो या फिर आपको उस समय कोई काम करना है या फिर कोई भी आपका फ्रेंड इस चीज़ को वर्क ना कर ले, या फिर बच्चे होते हैं कुछ काम ना कर लें, कुछ जैसे आप टाइपिंग वगैरह कर रहे हो तो कीबोर्ड द्वारा कुछ भी गड़बड़ ना करते, इसलिए आप इसे लॉक भी कर सकते हो। और लॉक को करने के लिए आपको देखिए जस्ट क्लिक करेंगे तो लॉक ऑफ हो जाएगा ईज़िली, तो आपका दोबारा से वहीं पे आ जाएंगे आप। फिर हमारा अगला ऑप्शन है इसी में देखिए फिर लिखा है रीस्टार्ट। रीस्टार्ट का मतलब होता है कंप्यूटर आपका दोबारा से बंद होके स्टार्ट हो जाएगा, प्रॉपरली बंद नहीं होगा, बंद होने के बाद पुनः स्टार्ट होगा। ठीक है, तो हम रीस्टार्ट को भी आपको करके बता देते हैं। जैसे हम क्लिक कर दिए तो हमारा सिस्टम देखिए अब शट डाउन हो रहा है। शट डाउन होने के बाद ये प्रॉपर रीस्टार्ट भी करेगा। अभी देखिएगा, ये देखिए बंद हो गया अपने आप, अब अपने आप ऑन हो जाएगा। देखिए हमें इसमें कुछ भी नहीं करना पड़ा और ईजिली ये ऑन हो गया। देखिए इस तरह से आप अपने मतलब कंप्यूटर को बहुत सारी चीज़ों से बंद करना हुआ, ऑफ करना हुआ, आसानी से कर सकते हो, परेशान होने की कोई आवश्यकता नहीं है। देखिए दोबारा से हम वहीं स्विच यूजर पे आ गए और यहाँ पे फिर से हम गेस्ट पे क्लिक कर लेते हैं। लीजिए हम वापस से वहीं आ गए। ये देखिए, ये देखिए, और फिर से हम यहाँ पे अपनी जो है एक वॉलपेपर सेट कर लेते हैं। ये देखिए यहाँ से अब हम इस वॉलपेपर को सेट करते हैं और ये हमने यहाँ पे चेंज कर लिया। इसके बाद हमारा अगला ऑप्शन अभी जो बाकी है उसमें है स्लीप। स्लीप का मतलब होता है ये आ, केवल केवल डेस्कटॉप की जो आपकी स्क्रीन है वो बंद हो जाएगी। देखिए ये सो जाएगा और जब हम इसको वापस से पावर बटन ऑन करेंगे तो ईजिली ऑन हो जाएगा। देखिए स्लीप पे क्लिक कर दिया, ये हमारा सिस्टम सो गया है। अब हमें इसको ऑन करना है तो ऑन करने के लिए कुछ नहीं करना पड़ेगा, बस आप अपने सीपीयू से जो पावर बटन है उसको क्लिक कर दीजिए, आपका सिस्टम ऑन हो जाएगा। थोड़ा सा वेट लेगा यहाँ पे। ये देखिए अब हमने इसको दोबारा से ऑन किया तो हमारा सिस्टम दोबारा से ऑन हो चुका है। अब देखिए अभी बता रहा है इसमें लॉक हो चुका, लॉक था ये हमारा क्योंकि हमने इसको स्लीप मोड में डाला था। दोबारा से ऑन कर देंगे, लीजिए ऑन हो गया। तो परेशान होने की आवश्यकता नहीं है, आप इसको ईजिली बहुत सारी चीज़ों को कर सकते हो। और तो ये हमारा पूरा आ, इसको कंप्यूटर को बंद करना हुआ। अब है हमारा lastly option shut down. Shut down का मतलब होता है कंप्यूटर पूरी तरह से बंद हो जाएगा। अब आपका जैसे जो भी वर्क कर रहे हैं आप तो वो नहीं रहेगा। जैसे मान लो अब मैंने अभी जो वर्क किया था, जैसे आ, कोई फ़ोटो ओपन कर लेते हैं, जैसे आ, नहीं इसको नहीं बताऊंगा मैं, जैसे मैंने एक सॉफ्टवेयर ओपन कर लिया, ठीक है। हाँ, अब मैंने इस पर कुछ भी लिख लेता हूँ, जैसे मैं इसे hello hello my dear हाँ, ये लिखा गया। अब हम इसको डायरेक्टली लॉग ऑफ ना करके यहाँ पे जो लास्ट था हमारा स्लीप कर देते हैं। देखिए ये स्लीप कर गया है। अब हम दोबारा से इसको ऑन करने वाले हैं। हाँ, वापस से पावर बटन ऑन करेंगे। ये लीजिए, ये हमारा सिस्टम स्लीप कर गया था। और इसका एक दूसरा तरीका भी है कि आप जो है अपने ईजिली कीबोर्ड से भी कोई भी बटन प्रेस कर देंगे तब भी ये ऑन हो जाएगा। एक भी आपको मैं करके बताता हूँ। हम्म, ये लीजिए, ये भी हमारा ऑन गया। एक बार हम फिर से इसको स्लीप कर लेते हैं। क्लिक किया, ये हमारा सिस्टम स्लीप हो गया है। हाँ, अब देखिए मैंने कीबोर्ड से यहाँ पे कोई भी कीबोर्ड टाइप बट यहाँ से प्रेस कर देते हैं। जैसे मान लो मैंने यहाँ से आ, ये की टाइप कर दी और यहाँ पे ऑन हो जाएगा। देखिए ये भी हो गया, तब भी हमारा ईजिली हो जाएगा। और हम गेस्ट लॉक कर देंगे तो वहीं पे हमारा सिस्टम ऑन हो जाएगा। लेकिन ऐसी जो यहाँ पे वर्क कर रहे हैं हम, ये तो हमें दिखाई दे रहा है लॉक करने पर, लेकिन जब हम शट डाउन कर देंगे तो ये हमें दिखाई नहीं देगा। कैसे? वापस हम उसी को ऑन कर लेते हैं और यहाँ पर कोई भी मैटर लिख देते हैं। देखिए ये हमने कोई भी मैटर लिख दिया। अब हम इसको डायरेक्ट शट डाउन करते हैं। देखिए शट डाउन। अब वो कह रहा है कि फ़ाइल को सेव करना है या नहीं करना है, तो फाइल सेव नहीं करेंगे। ये देखिए फोर्स शट डाउन आके डायरेक्टली हमें फोर्स शट डाउन करना पड़ेगा, तब जाके ये सिस्टम बंद होगा अपने आप। वो सारा जो भी मैटर है वो हटा देगा, क्योंकि फ़ाइल भी हमने सेव नहीं की है और ये शट डाउन भी उसने कर दिया है। ये लीजिए दिखा रहा है आपको शट डाउन। अब इसके बाद सिस्टम ऑन नहीं होगा। ये ऑन करने के लिए हमको अपने सीपीयू से पावर देनी पड़ेगी इसको। चलिए हम इसको फिर से पावर दे देते हैं। ये लीजिए पावर बटन हमने ऑन किया हमारी स्क्रीन पर। अब देखिए स्टार्ट होने लगा है कंप्यूटर। तो इस तरह से आप अपने कंप्यूटर के साथ बहुत सारी चीज़ें ऑन ऑफ की जो प्रोसेस है सारी कर सकते हो। ये देखिए तो हमारा वापस से हम अपने कंप्यूटर स्क्रीन पर आ गए हैं। ये देखिए वापस से हम अपने गेस्ट वाले यूज़र को ओपन कर लेते हैं और देखिए वेलकम. ये लीजिए यहाँ से मैं कोई वॉलपेपर चुन लेता हूँ, फिर आपको अगले ऑप्शन की ओर हम लोग आगे बढ़ेंगे। लाइक देखिए, हाँ ये थोड़ा स्क्रीन को डार्क कर रहा है, तो चेंज कर देता हूँ, विंडो सेवन कर करके देखते हैं। हम्म, ये हमारा ऑन हो गया। अगला हमारा इसी में है, जैसे कि हमने आपको सिस्टम को बंद करना और ऑन करना भी हमने आपको बता दिया है, ठीक है। तो अब हम यहाँ पे बात करने वाले हैं अगले ऑप्शन के बारे में, जो है हमारा माउस का लेफ़्ट क्लिक और राइट क्लिक। लेफ़्ट क्लिक तो हमने जैसे आपको बता ही दिया कि किसी प्रोग्राम में पहुँचना है तो उसके लिए लेफ़्ट क्लिक का यूज़ करते हैं। तो देख लीजिए ईजिली, जैसे मैंने कोई भी मान लो हमें किसी प्रोग्राम में पहुँचना है, कंप्यूटर ये एक हमारे पास आइकन है, इसको अगर हमें ओपन करना है तो राइट क्लिक से हम नहीं कर सकते इसको। देखो ऐसा नहीं है, राइट क्लिक से भी कर सकते हो, लेकिन अगर आपको डायरेक्टली इसको ओपन करना है तो लेफ़्ट क्लिक की सहायता से ही होगा। राइट क्लिक से फिर जो है जैसे आपको ओपन करना है, पहले राइट क्लिक करोगे फिर जाके आप इसको राइट क्लिक करोगे तब जाके ओपन होगा। लेकिन लेफ़्ट क्लिक से आप जो है इस पर डबल बार क्लिक कर सकते हो तो सीधे ओपन हो जाएगा, कोई आपको परेशान भी नहीं होना पड़ेगा। तो ऐसे आप इसको कर सकते हो। अब देखो रिसाइकल के साथ ही कि आप अगर इसको चाहो कि अगर राइट क्लिक करो तो ओपन हो, नहीं ओपन हो जाएगा, लेकिन इसमें टाइम लगता है। तो राइट क्लिक से के द्वारा भी ओपन हो जाता है, लेकिन आपको जैसे सारे काम लेफ़्ट क्लिक से ही करने हैं। राइट क्लिक का यूज़ कहाँ करना है वो भी मैं आपको बताऊंगा। तो जैसे कि हमारे पास कोई भी देखिए कंप्यूटर ये सॉफ्टवेयर दिया हुआ है, सॉफ्टवेयर में पहुँचेंगे तो पहुँचने के लिए हमको सबसे पहले लेफ़्ट क्लिक करना है, माउस का यूज़ करना है, डबल क्लिक कर देंगे लेफ़्ट से और ये हमारा ऑन हो गया। देखिए तो कोई भी सॉफ्टवेयर ईजिली आपका ओपन हो जाता है। इसके बाद हम आ, इसको बंद करना है तो आपको यहाँ पर देखिए कॉर्नर में अलग-अलग से आपको बटन दिख रहे होंगे। पहला बटन जो है यहाँ पे देखिए माइनस वाला दिख रहा है आपको, दूसरा यहाँ पे बॉक्स बना हुआ दिख रहा होगा, या तीसरा आपको यहाँ पे क्रॉस का निशान बना हुआ रखा है। तो ये जो है तीनों आइकन होते हैं, इनको कंप्यूटर में नाम दिया जाता है कंट्रोल बटन का। जैसे आपके कीबोर्ड में दो कंट्रोल बटन होते हैं, वैसे आपके जो है कंप्यूटर की स्क्रीन में भी आपको यहाँ पर जो दो से तीन आपको कंट्रोल बटन मिलते हैं। अगर आपके देखिए प्रश्न वगैरह में पूछा जाता है कि कीबोर्ड में कंट्रोल बटन की संख्या दो होती है और अगर डेस्कटॉप की बात की जाए तो उसमें उसमें आपको कंट्रोल बटन की संख्या तीन होती है, जब आप किसी भी सॉफ्टवेयर पे आदि पे काम कर रहे होते हैं। बहुत सी जगह एक या दो भी होती है, लेकिन जब आप जैसे एम एस वर्ड हुआ, एक्सेल हुआ, पावर पॉइंट हुआ, बहुत सारे सॉफ्टवेयर हैं जिनको ओपन करेंगे तो वहाँ पे आपको तीन कंट्रोल बटन देखने को मिलेंगे। तो देखिए मैं यहाँ से जो है तीनों को कंट्रोल बटन को तो मैं आपको एक बार अगले वीडियो में बताऊंगा। तो मैं यहाँ से बंद करने के लिए भी अभी हम सिर्फ और सिर्फ लेफ्ट क्लिक करेंगे ये लीजिए बंद कर दिया। अब हमें फिर से इसी को ओपन करना है अगर, ये लीजिए डबल क्लिक करेंगे तभी ओपन होगा। देखिए अब हमें अगर जैसे इसको भी ओपन करना है तो राइट क्लिक करेंगे। अब देखिए इसमें यहाँ तो नहीं आ रहा है ना, देखिए यहाँ पे आपको नहीं शो कराएगा कि आपको डायरेक्टली ओपन कैसे करना है। बहुत सारी चीज़ें हैं जहाँ हमें ये जो है ओपन करने के लिए अनुमति दे देता है राइट क्लिक, इसलिए हम आपको लेफ्ट क्लिक के बारे में बता रहे हैं। तो लेफ्ट क्लिक से आप जैसे डायरेक्टली कुछ प्रोग्राम में पहुँच पाओगे ऐसा नहीं, सारे प्रोग्राम में आप जो है लेफ्ट क्लिक के साथ पहुँच सकते हो। राइट में आपको कुछ प्रोग्राम के साथ वंचित रखा जा सकता है, इस बात को विशेष रूप से ध्यान रखना है। सबसे पहले देखिए हम आपको फिर से लेफ्ट क्लिक करके बताएंगे। जैसे हम लेफ्ट क्लिक किया और देखिए हमारा ऑन हो गया। अब वहीं इसमें राइट क्लिक करें, नहीं हो रहा है, लेकिन देखिए अब यहाँ पे जो दिखाई दे रहा है आपको आ, ये आइकन्स हैं, इनमें से हमने जैसे कंप्यूटर को ओपन करना था तो ओपन हो गया था राइट क्लिक करके। देखिए यहाँ पर भी राइट क्लिक करके ओपन हो रहा है, ठीक है। लेकिन वहीं अगर हम बात करें तो जैसे स्टार्ट बटन है तो इसमें भी देखिए यहाँ पे दिखा रहा है प्रॉपर्टीज़ वगैरह हम कर सकते हैं इसके बारे में, लेकिन इसको ओपन करना वंचित रह जाएगा। फिर हमारा अगला, इसको जब हमें ओपन करना ही है तो लेफ्ट की सहायता से ही इसको हम कर पाएंगे। तो देखिए क्लिक किया हमने लेफ्ट क्लिक से और यहाँ पे हमारा ऑन हो गया। तो ये हो गया हमारा। अब है हमारे साथ जो है कंप्यूटर के अंतर्गत माउस में लेफ्ट क्लिक तो आपको बता ही दिए हैं, राइट क्लिक बचा हुआ है। तो राइट क्लिक में देखिए बहुत सारे ऑप्शंस आ रहे हैं। तो राइट क्लिक में आपको जैसे ऑप्शन दिए हुए हैं view, sort by, refresh, page, shortcut, इन सारी चीज़ें। तो कुछ ऑप्शंस के बारे में आज बात कर लेंगे और जैसे आगे हम लोग पढ़ाई करते रहेंगे तो उसमें वीडियोस में आपको सारी चीज़ों के बारे में जानकारी मिल जाएगी। तो कुछ ऑप्शंस के बारे में शो कर लेते हैं, दिखा देते हैं आपको। जैसे कि व्यू है तो व्यू में आपको यहाँ पे दिख रहा है, व्यू का मतलब होता है दिखाना। अब क्या चीज़ दिखाने की बात कर रहा है, तो दिखाने में आपको सीधा कह रहा है कि डेस्कटॉप के अंतर्गत जो आपके बहुत सारे कार्य हैं, जैसे उसको आइकन वगैरह हैं, छोटे करना हुआ, बड़े करना हुआ, छुपाना हुआ, शो कराना हुआ, तो बहुत सारी चीज़ें हैं, इनको कर सकते हो आप। तो इसके बारे में व्यू का मतलब होता है दिखाना, वो हम यहाँ पे आपको करना बताएंगे। देखिए व्यू में आपको यहाँ पे जैसे क्लिक करते हो तो बहुत सारे आइकन दिख रहे हैं, जैसे large icon, medium icon, small icon, auto arrange icon, align icon to grid, तो बहुत सारे हैं। इसमें हम देखिए सबसे पहले हमारा लार्ज आइकन, लार्ज आइकन का मतलब होता है जैसे हमारे जो साइड में आपको यहाँ पे आइकन्स दिख रहे होंगे, इनकी अभी जो है साइज काफ़ी छोटी है। इनको अगर हमें बड़े साइज़ में करना है तो जैसे डायरेक्टली क्लिक कर देंगे व्यू और लार्ज पे क्लिक करेंगे तो इनकी साइज़ बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगी। देखिए देखिए बढ़ गई ना इनकी साइज़ बहुत ज़्यादा, या तो अब हमें देखो इनको वापस से अगर आ, उसी पोजीशन में लाना है तो स्मॉल कर देंगे। स्मॉल का मतलब होता है छोटा। देखिए बाकी से छोटे हो गए। अब लेकिन अगर अभी देखिए अभी इसमें गैप ज़्यादा बढ़ गया है, इसको भी मैं अभी ठीक कर दूंगा, आपको बता दूंगा। तो लार्ज आइकन से क्या होता है, आइकन की साइज जो है ग्रो करती है, बढ़ जाती है। फिर है मीडियम आइकन। मीडियम का मतलब होता है ना ज़्यादा छोटे ना ही ज़्यादा बड़ी साइज हो। तो जैसे मीडियम पे क्लिक किया तो मध्य वाली साइज़ हो गई। अब हमें देखिए मीडियम में भी अगर हमें सेट करना है तो ये आइकन इधर उधर क्यों जा रहे हैं, इसके लिए हमें इसमें एक ऑप्शन आता है auto arrange icon. Auto arrange icon अगला ऑप्शन है। इसका मतलब होता क्या है, ऑटो अरेंज का मतलब होता है स्वयं से ये सारे आइकन्स को मान लो जैसे हमने इसको यहाँ उठा के रख दिया, इसको यहाँ उठा के रख दिया और इसको यहाँ उठा के रख दिया। अब ये ये चीज़ें हमें वापस से एक साथ वहाँ पे लगानी है, इसको भी हम यहाँ रख देते हैं। वापस से हमें जो है एक साथ लगाना है इनको, तो कैसे करें, इसके लिए करना कुछ नहीं है, राइट क्लिक करो। राइट क्लिक आपने कर लिया, व्यू पे जाइए और ऑटो अरेंज कर दीजिए। आपके वापस से वन बाय वन जिस तरह से आपके जिस फॉर्मेट में थे उसी फॉर्मेट में यहाँ पे आ जाएंगे। तो इस तरह से आप इनको ईजिली कर सकते हो। अगर आइकन इधर उधर हो जाते हैं तो ऑटो अरेंज के साथ आप इन आइकन्स को उसी जगह पहुंचा सकते हो। फिर है हमारा अगला आ, जो है अलाइन आइकन टू ग्रिड, ये इसी के अंतर्गत आता है। इसका कोई खास यूज़ नहीं है, लेकिन हाँ सो डेस्कटॉप आइकन का बहुत ज़्यादा मस्ट यूज़ है। सो डेस्कटॉप आइकन में हम देख लेंगे यहाँ पे, जैसे सो अभी जो हमारे आइकन दिख रहे हैं, कई बार क्या होता है कि यहाँ पे हमें आइकन नहीं दिखते हैं तो हम लोग कंफ्यूज हो जाते हैं कि हमारे कंप्यूटर में क्या हो गया, कोई समस्या तो नहीं आ गई, तमाम चीज़ें वगैरह वगैरह, हम लोग परेशान हो जाते हैं। तो इसको करने के लिए हम लोग जो है, जैसे कोई भी आता है, अगर कोई पढ़ा लिखा है, आपने नया नया कंप्यूटर लिया है, या फिर आप किसी व्यक्ति के यहाँ पे जाते हैं तो एक छोटा सा प्रैंक भी आप उसके साथ कर सकते हैं कि नया आपको जैसे कंप्यूटर उसने ख़रीदा तो आप डायरेक्टली यहाँ से जाके जो है इसके आइकन छुपा दोगे तो वो परेशान हो जाएगा कि हमारे आइकन किसी ने छुपा दिए नहीं। वो सोचेगा कि हमारा कंप्यूटर अभी तो सही चल रहा था, अब ख़राब हो गया है लगता है शायद, क्योंकि उसको जब यहाँ से डेस्कटॉप पे आइकन नहीं दिखेंगे तो वो कंफ्यूज हो जाएगा, ये रहता है। तो आपको इसे अगर डेस्कटॉप आइकन को आपको छुपाना है, मतलब शो कराना है, हाइड कराना है, तो इसको आप इजीली करा सकते हैं। जैसे कि देखिए इसमें काफ़ी सारे पहले आइकन्स थे, यहाँ रिसाइकल में मैंने इसको हाइड करके रख दिया है। देखिए इतने सारे, अगर मैं यहाँ से देखो इनको वापस से करूँगा ना, देखिए अगर इनमें से मैं कुछ भी आइकन को अगर ले लेता हूँ, जैसे इतने हैं तो इतने ऑप्शंस को मैं हाँ वापस से रिस्टोर कर दूँगा, तो आप देखिए यस यहाँ पे ये लीजिए, अब देखिए यहाँ पे कितने सारे हमारे आइकन्स आ गए। तो इनको अगर हमें शो और हाइड कराना है तो राइट क्लिक करेंगे इजीली और वहीं व्यू पे जाइए और देखिए शो डेस्कटॉप आइकन में यहाँ पे क्लिक कर देंगे जैसे, तो क्लिक है मतलब आपके आइकन शो हो रहे हैं। इन सभी में जो जो क्लिक हो रहा है वो अभी शो हो रहे हैं, मतलब वो वर्क कर रहे हैं। और अगर मान लो आपने जैसे जिस पर भी, अगर जैसे मैं इसको शो पे एक बार क्लिक कर देता हूँ तो सब हाइड हो जाएंगे और यहाँ से जो मार्क किया हुआ है, सही का निशान लगा हुआ है, ये हट जाएगा। देखिए कैसे क्लिक किया मैंने, फट से हट गए। देखिए आपकी स्क्रीन खाली हो गई। तो अब मैं जैसे कोई परेशान हो जाएगा तो इसको हम लाएं कैसे, देखिए अब कहीं भी हम क्लिक कर लें, कुछ भी कर लें, राइट क्लिक कर लें, देखिए वही आके देखेंगे। इसके अलावा आप सोचो कि किसी ऑप्शन को आप ओपन कर लो तो नहीं हो पाएगा। इसको आप इससे कैसे करेंगे, राइट क्लिक करेंगे और फिर आप वहीं पे जाइए व्यू पर और यहाँ से देखो ये दिख रहा है। अब देखिए यहाँ पे दो आइकन हाइड भी हो चुके हैं। ये हाइड इसलिए हो चुके हैं, आ, इनका यूज़ नहीं हो सकता क्योंकि ऑटो अरेंज आइकन का मतलब आपको हमने बता ही दिया है कि जब कोई आइकन इधर उधर पहुंच जाता है तो वो व्यवस्थित किया जाता है। लेकिन अब तो स्क्रीन में हमारे कोई आइकन ही नहीं बचे, तो ईज़िली जाहिर है कि इसमें आपको आइकन दिख नहीं रहे हैं तो ये बंद हो जाएगा। अब हमें इसको दोबारा से ऑन कराएंगे, जैसे कि इस पर क्लिक करेंगे दो वर्क करने लगेंगे। क्लिक करते हैं शो पे दोबारा से, देखिए हमारे सारे आइकन वापस आ गए। ये होता है। तो ये सारी चीज़ें हैं। ये हमारा पहला ऑप्शन हो गया व्यू। फिर हमारा अगला है सॉर्ट बाय। सॉर्ट बाय का मतलब होता है इनको जो है व्यवस्थित करना, नाम के जैसे नेम दिया हुआ है तो नेम के हिसाब से, साइज के हिसाब से, आइटम के हिसाब से, डेट के हिसाब से अपने अपने जो हिसाब से सेट कर सकते हैं। जैसे फॉर एग्जांपल अभी मान लो कि ये नेम के हिसाब से लगे हैं कि नहीं, ये हमें जांचना है तो क्लिक करेंगे, हम इनको नेम के हिसाब से सेट कर देते हैं। देखिए हाँ, देखिए अब थोड़ा इसमें व्यवस्थित हो गए, इधर उधर हुए होंगे आइकन, हाँ, तो ये नेम के हिसाब से लग गया। अब मान लो कि हमें साइज़ के हिसाब से, जैसे कि किसी की साइज़ में साइज़ माने तो जैसे आ, मेमोरी तो आपने पढ़ी होगी, तो मेमोरी में आ, आता है, मैं भी इनको आपको बाद में भी पढ़ा दूंगा। मेमोरी का होता है जैसे कि किसी भी फ़ोटो का एक साइज होता है, जैसे एक एम बी, दो एम बी, पाँच एम बी, वैसे ही आ, बहुत सारे आ, जो हमारे यहाँ पे ऑप्शन दिख रहे हैं इनकी अलग-अलग साइज भी है, इनमें अलग-अलग मेमोरी भी है, इनका एक डेटा भी है कि कोई दस एम बी का है, कोई पंद्रह एम बी का है, कोई के बी में हो सकता है, कोई जी बी में भी हो सकता है, डेटा होता है इनके अंदर। तो आपको ये कैसे जो है करना है, तो अगर आपको पता चल जानना है कि किस में ज़्यादा साइज़ है तो वो आपको ईज़िली साइज़ पे कर देगा। जैसे साइज़ पे क्लिक करेंगे तो देखिए साइज़ के हिसाब से बदल गया। अब जैसे देखें कि देखिए ये पैंतालीस के बी का है और ये देखिए ये बारह के बी का है, और ये देखिए ये भी बारह के बी का है, ये देखिए ग्यारह के बी का है। मतलब आप जैसे नीचे आते जाएंगे आठ के बी का, देखिए ये आठ के बी से और कम का, देखिए आठ पचास का ये है क्या, हाँ ये भी आठ पचास का है, ये भी आठ पचास का है। ये देखिए ये कितने का है, ये है आपका तीन के बी का है। तो इस तरफ से मतलब जो जिसमें ज़्यादा डेटा होता है वो साइड में लग जाता है और जिसमें कम होता है वो अलग आ जाता है। अब देखिए सबसे ज़्यादा इसमें है तो इसमें अपना डाटा डेटा है, जैसे कि कंप्यूटर में सारा डेटा रहती है, लोकल डिस्क डी और सी, ये सारी चीज़ें तो इसमें भरी होती है। देखिए इसमें दिखा रहा है डेटा जो है निन्यानवे G B, hundred G B की जो हमारे हार्ड डिस्क है वो दिखा रहा है, इसमें भी चौबीस जी बी दिखा रहा है। तो सबसे ज़्यादा डेटा इसमें है, इसीलिए सबसे इसको लास्ट में रख दिया। अब देखिए इसमें कितना डेटा है, इसमें नहीं दिखा रहा है, इसमें दिखाएगा शायद, हाँ देखिए इसमें सैंतीस के बी है, है ना। तो ये ऊपर अपने हिसाब से उसने कर दिया। देखो अब इसमें देखो, इसमें कम दिखाएगा, नहीं दिखाएगा, इसमें इसमें दिखाएगा शायद, हाँ अब देखिए इसमें तो जीरो बाइट है, इसकी तो कोई मतलब एक तरह से कहा जाए कोई डेटा ही नहीं है इसमें। और कॉन्टैक्ट में, कॉन्टैक्ट में छियासठ का है, देखिए इसमें, देखिए इसमें दो सौ चवालीस है, और इसमें फिर देखिए तो अपने अपने साइज़ के हिसाब से जो है लग जाते हैं, साइड में लग जाते हैं। अब हमें इन्हें दूसरी तरह से आइटम के हिसाब से सेट करना चाहें कि जो आइटम है उसके हिसाब से, देखिए ये लीजिए, तो ये भी सेट हो गया। लास्ट हमारा इसी में ऑप्शन है डेट। जो डेट के हिसाब से इसमें आते हैं उनको मॉडिफाई करने के लिए डेट मॉडिफाई वाला जो ऑप्शन है इसको क्लिक करके सेट किया जाता है। देखिए जो डेट के हिसाब से आए होंगे, देखिए सबसे पहले आया होगा कंप्यूटर, फिर रिसाइकल बिन, फिर जो है फाइल्स वगैरह है, इन सारी चीज़ों को बनाया होगा और वर्क किया गया होगा। तो ये इस तरह से है। अब देखिए जैसे इसमें डेट पता चलेगा, आ, जैसे इसमें तो डेट नहीं पता चल रहा है, इसमें पता चलेगा शायद। इसमें दिखा रहा है हमें, देखिए यहाँ पे आ, जो है तीस तारीख नौवां महीना दो हज़ार तेईस, और जस्ट इसमें हम देखेंगे अगर तो देखिए हाँ इसमें थोड़ा टाइम का भी होता है कि अगर मान लो एक ही डेट में बहुत सारी फाइलें हैं तो वो भी दिखाता है। जैसे इसमें पंद्रह बज के पैंतीस मिनट है, इसमें भी पंद्रह पैंतीस दिखा रहा है, इसमें भी थोड़ा सा देखिए ग्यारह छियालीस दिखा रहा है, पाँच सात, इसमें देखिए इसमें नौवां महीना है और इसमें सातवां महीना है, तो डेट के हिसाब से लग गए। इसको देखते हैं कितना हम जो है इसका, इसमें डेट नहीं दिखा रहा है, इसमें दिखाएगा शायद, इसमें डेट दिखा रहा है आपको पाँच दस दो हज़ार तेईस, मतलब ये आगे वाला है। तो ये देखिए अपने अपने हिसाब से सेट कर लेते हैं वो। देखो इसमें आठ पाँच है और देखो इसमें सात थी, इसमें पाँच हो गई। अब इसमें देखेंगे, इसमें इसमें भी पाँच है, लेकिन इसमें पंद्रह बज के नौ मिनट है, इसमें देखो चार बज के एक मिनट है। तो अलग-अलग के हिसाब से सेट हो जाता है। परेशान नहीं होना है, जो है हम आपको सारी चीज़ें जानकारी दे देंगे। अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा है तो आप इसे लाइक कर दीजिए प्लीज़, और सब्सक्राइब करके जो है आप इन्हें आगे भी जो है वॉच कर सकते हैं, वीडियो आपको जल्दी मिल जाएंगी, तो इसके लिए आप इसे सब्सक्राइब भी करते रहें। फिर हमारा देखिए अगला ऑप्शन रिफ़्रेश। रिफ़्रेश करने से जैसे कि हम लोग रिफ़्रेश का बहुत यूनिक वर्क है एक तरह से कहें तो, उदाहरण से समझाएं तो जैसे कि हम लोग कहीं कोई वर्क करते हैं, वर्क करते करते हम लोग थक जाते हैं, और थक जाते हैं तो जैसे कि जब हमने वो किसी वर्क को स्टार्ट किया है तो उसको हम आ, बहुत स्पीड से कर रहे होते हैं, लेकिन धीरे धीरे उसी काम को करने की हमारी स्पीड कम हो जाती है। तो उसी स्पीड को दोबारा से बूस्ट करने के लिए जैसे हम लोगों को लगा कि प्यास लगे तो पानी पी लेते हैं, तो उससे हमारी इम्यूनिटी थोड़ी बूस्ट हो जाती है। वैसे ही कंप्यूटर को भी रिफ़्रेश करने से ईज़िली चलाने में उसको मदद मिलती है। देखिए यहाँ पे हम जैसे रिफ़्रेश करते हैं तो ये ईज़िली हो जाता है।
रिफ्रेश करने के ये किया तरीका है। दूसरा तरीका हमारा ये है कि आप इस जो है अपने कीबोर्ड के माध्यम से F5 करेंगे। देखिए मैं अभी F5 कर रहा हूँ, यहाँ पे मैं आपको दिखा देता हूँ। ये देखिए ये F5 हमारे पास है, थोड़ा लाइट हो, लाइट से नहीं दिख रहा है अभी, आ, फिर भी मैं दिखा देता हूँ आपको। ये देखिए इसमें जो भी F5 है, ये देखिए F5 है, तो मैं इस पर F5 पे प्रेस करूँगा तो आप यहाँ पे देख सकते हो। इसको मैं जैसे प्रेस करूँगा, ये देखिए, तो इससे भी हमारा रिफ्रेश होता है, ठीक है ना। ये भी हमारा एक ऑप्शन है। हाँ, अब हमारे पास अगला ऑप्शन है, मैं दिखा देता हूँ आपको। तो ये रिफ़्रेश करना होगा, ठीक है। तो रिफ़्रेश आप करके जो है कंप्यूटर की एक तरह से कहा जाए उसकी आ, वर्क करने की स्थिति को बूस्ट कर सकते हैं। हाँ, ठीक है। फिर हमारे पास अगले ऑप्शन है आ, पेस्ट करना हुआ। ये हम आपको अपनी जैसे जब हम सॉफ्टवेयर चलाएंगे तो उसमें हम आपको बता देंगे। फिर हमारा अगला ऑप्शन जैसे न्यू है, तो इसमें कोई नया फोल्डर बना हुआ, ये सारी चीज़ें हो जाती हैं। तो देखिए जैसे हमें न्यू है, न्यू का मतलब होता है नया, कुछ नया बनाना हो, जैसे नया शॉर्टकट बनाना हो, नया किसी प्रकार का कोई आ, जैसे इसमें दिखा रहा है माइक्रोसॉफ्ट वर्ड का कोई नया फॉर्म बनाना हो, या फिर कोई ब्रीफ केस जिसमें फ़ाइल वगैरह रखनी हो, जिप फाइल बनाना हो, फोल्डर बनाना हो, तो ऐसे बनाने के लिए इसका यूज़ करते हैं। अब आ, इसका मैं एक नया बहुत आ, वीडियो एक दूसरा बना के दे दूँगा। तो वैसे हम एक बार इसका यूज़ करके आपको बता देते हैं। जैसे फोल्डर है, न्यू फोल्डर बनाना है तो क्लिक करेंगे, इसलिए आप देख सकते हो न्यू फोल्डर यहाँ पे बन के आ गया है। बस हमें आप इसका नाम बदलना है, तो मैं नाम लिखता हूँ यहाँ पे, जैसे वन टू थ्री फोर इसका नाम दे देता हूँ, और ईजिली एंटर बटन प्रेस कर देंगे तो ये लीजिए हमारा फोल्डर बन के तैयार हो गया। ये देखिए ये हमारा वन टू थ्री फोर के नाम से स्टार्ट हो गया। ये लीजिए हम इसके फोल्डर के अंदर भी आ चुके हैं, ठीक है। यहाँ पे आप इसका नाम भी देख सकते हो, वन टू थ्री फोर लिखा हुआ है। हम्म, तो इस तरह से आप इसका यूज़ कर सकते हैं। फिर है हमारा अपना अगला ऑप्शन इसी में न्यू के बाद हमारा फिर है स्क्रीन रेजोल्यूशन। मान लो कि अगर हमारी स्क्रीन की जो रेजोल्यूशन है वो थोड़ी बहुत खिसक गई है या फिर थोड़ा उसका चेंज करना है, तो ये स्क्रीन के बारे में होता है। अभी आपके जो है कंप्यूटर के में स्टार्टिंग है तो इसके बारे में आपको इतना ही बताऊंगा कि इससे स्क्रीन रेजोल्यूशन सेट कर सकते हैं। हाँ, देखिए यहाँ पर जैसे रेजोल्यूशन दी हुई है बारह सौ अस्सी दी हुई है, बारह सौ अस्सी इंटू नौ सौ साठ दी हुई है, बहुत आगे तक दी हुई है। तो रेजोल्यूशन सेट होती है, ये हम आपको बाद में बताएंगे, ठीक है। जब आप कंप्यूटर सीखते जाएंगे धीरे धीरे तो सारी चीज़ें आपको ईज़िली आ जाएगी, परेशान होने की आवश्यकता नहीं है।
फिर हमारा अगला जो है इसी में गैजेट। अगर हमें कोई गैजेट वगैरह भी लाने हैं तो हम यहाँ पे देखिए गैजेट ला सकते हैं। क्लिक कर लिया हमने, उस इस पर देखो आपको दिख रहे हैं बहुत सारे गैजेट। जैसे हमें घड़ी है, यहाँ पे क्लॉक लिखा हुआ, क्लॉक हमें बाहर लानी है तो क्लिक करेंगे और इसको उठा के ईजिली देखो मैं बाहर ले आता हूँ। ये नहीं आ रही है, चलिए कोई बात नहीं, फिर से मिलाता हूँ, ऐड करता हूँ, तो ऐड नहीं हो रहा है। हो सकता है इसमें कोई टेक्निकल इशू हो, लेकिन अगर आपके कंप्यूटर में इसमें जो है यूज़ करते हैं तो ईज़िली आप इसको वर्क कर लेंगे। हाँ, शायद स्लाइड शो आ गया, वॉच अभी हमारे पास नहीं आया। कैलेंडर देख सकते हैं, कैलेंडर आ सकता है क्या? हाँ, कैलेंडर भी आ गया। देखिए यहाँ पे हमें आज का जो है तारीख बता रहा है बाईस अक्टूबर दो हज़ार तेईस, संडे भी लिखा है। इसको हमें ओपन करना है, देखिए ओपन भी हो जाता है, ऐसे क्लोज भी हो जाता है। अगर हमको हटाना है तो देखो यहाँ पे हमने आपको बताया था क्लोज का आइकन होता है, तो क्लोज क्रॉस के आइकन से भी आप इसको समझते हैं। देखो इसमें भी क्रॉस है, इसमें भी क्रॉस है, तो ऐसे आइकन से आप बंद कर सकते हो। क्लिक किया और बंद कर दिया। तो ऐसे आप जो है गैजेट्स का यूज़ कर सकते हो। और फिर हमारे पास में ये पर्सनलाइज है, तो पर्सनलाइज ऑप्शन जो है थोड़ा यूनिक है। इसमें क्या होता है कि जैसे आप कभी भी इसको ऑन करते हो, पर्सनलाइज में कहीं तो वॉलपेपर सेट करना हुआ, इसकी थीम सेट करना हुआ, और ये जो आपको दिख रही है ये बार दिख रही होगी, टास्क बार है, तो इसको भी आप जो है आ, अपने हिसाब से आ, कलर भी इसके चेंज हो जा सकते हैं। जैसे हम क्लिक करके आपको बता देते हैं। सबसे पहले हम इसमें वॉलपेपर सेट करेंगे, तो यहाँ पे मैं जैसे क्लिक किया वॉलपेपर बहुत सारे दिख गए। अब हम मान लो यहाँ पे डेस्कटॉप में जाते हैं, कोई और नया वॉलपेपर सेट करते हैं। ये तो आपने देख ही लिया होगा, अभी मैं बता रहा था आपको, चेंज कर रहा था जब। देखिए जैसे कि मैं यहाँ पे आ, ये वाला है, तो यहाँ से मैंने इसको सेट कर लिया। और जैसे ही आप किसी वॉलपेपर को क्लिक कर देते हैं, क्लिक करने के बाद आपको सेव चेंज ज़रूर करना है। यहाँ पे जो सेव चेंज दिख रहा है इस पे सेव चेंज पे क्लिक करेंगे तब ही आपका वॉलपेपर चेंज होगा। जैसे मान लो अगर आपने क्लिक कर दिया तो क्लिक करना मात्र नहीं होगा। जैसे हमने यहाँ पे मान लो क्लिक कर दिया है लेकिन बंद कर देते हैं इसको और बिना सेव चेंज किए हो, तो देखिए यहाँ पे हमारा सेव नहीं हुआ, वापस से हम वहीं पे पहुँच गए हैं, जो हमारा पहले सेट था वही हो जाएगा। लेकिन अगर हमें चेंज करना है तो सेव चेंज ज़रूर करना होगा। सेव चेंज का मतलब होता है कि आपने जो वर्क किया है उसको चेंज करना है सेव करके, तो वो लॉक करेगा उसको। हाँ देखिए मैं फिर से उसी को वहीं पहुँच जाता हूँ। ये लीजिए क्लिक किया मैंने इसको। अरे ऐसा नहीं कि एक ही आइकन पे है, बाकी सभी आइकन पर भी ये अप्लाई होता है। जैसे देखिए मैंने क्लिक किया और अब सेव चेंज करूँगा, क्लिक किया सेव चेंज, लीजिए हम वापस आ गए और हम यहाँ से क्लोज कर देंगे। देखिए हमारा आइकन बदल गया ना। ये सारी चीज़ें हैं। तो छोटे-छोटे आप यहाँ पे बैकग्राउंड भी इसका बदल सकते हो, वॉलपेपर लगा सकते हो, ठीक है। आ, अब यहाँ पे हम देखिए दूसरा भी करके आपको सेट करके दिखा देते हैं एक बार फिर से। अगर मान लो आपको इतने सारे जो इसमें वॉलपेपर्स हैं अगर आपको अच्छे ना लगें डेस्कटॉप में, तो कुछ आप कलर्स भी सेट कर सकते हो। जैसे बता रहा है सॉलिड कलर्स भी हैं, लाइब्रेरी हैं जो आपकी लाइब्रेरी से भी ला सकते हो आप, और सॉलिड कलर्स में भी ला सकते हो। जैसे सॉलिड कलर मैंने इसको सेट कर दिया, जैसे इसको कर देता हूँ सेट, ये लीजिए। और फिर मुझे करना सेव चेंज ही पड़ेगा, बिना सेव चेंज के अगर मैं चाहूँ कि इसको कर लूँ तो नहीं हो पाएगा। देखिए सेव चेंज किया, अब इसको मैं बंद कर दूँ, देखिए मेरा आइकन बदल गया, ये हमने सेट कर लिया। फिर हमारा पर्सनलाइज में और भी सारी चीज़ें हैं, आ, मैं वापस से दूसरा इसको कर देता हूँ। ये देखिए यहाँ पे बहुत सारे ऑप्शन हैं, ये दिख रहा है ना आपको। यहाँ पे विंडो का जो तरीका है, अभी देखिए विंडो का सेवन बेसिक है, अब मैं यहाँ पे क्लासिक कर दूंगा तो यहाँ की जो बॉर्डर वगैरह है सारी चीज़ें चेंज हो जाएंगी। ये देखिए बिल्कुल चेंज हो गया, ये लीजिए पूरा डिज़ाइन इसका बदल जाएगा पूरा। आ, ये स्टार्ट से देखिए आपके ऑप्शन वगैरह भी हैं तो बिल्कुल ये अजीब टाइप के दिखने लगेंगे, क्लासिक में आ जाता है। अगर मान लो हम इसमें कंट्रेस्ट कंट्रास्ट में करते हैं तो देखो फिर और ब्लैक हो जाएगी पूरी स्क्रीन। देखो सारे आइकन भी आपको बिल्कुल चेंज दिख रहे हैं ना, तो इस तरह से आपको ये दिखते रहेंगे। फिर है हमारे पास अगला, इसमें देखो कि हम दूसरा करना है, हाईलाइट कंसेंट टू करना है, तो कंसेंट टू करेंगे तो फिर देखो और अलग दिखेगा। अब देखिए सारे ऑप्शन बदल गए, तो बहुत सारी चीज़ें हैं। फिर हाई कंसेंट ब्लैक करना है, प्रॉपर ब्लैक करना है, तो देखिए अब प्रॉपर ब्लैक हो जाता है। हम्म, तो ये सारी चीज़ें हैं, इनमें हम इसके जो है थीम जो है इसमें सेट कर सकते हैं। तो बहुत सारी थीम्स हैं, और वाइट थीम ये वाइट में कर दो तो वाइट हो जाएगा ईजिली, देखो ये <laughs> इस तरह से, तो ये भी अच्छा लग रहा है देखने में। आ, मैं यहाँ पे बेसिक ही कर लेता हूँ अपना। ये देखिए हम वापस से वहीं पे आ गए। तो ये इसकी थीम्स है जो आप सेट कर सकते हो, ठीक है। तो बहुत सारे वॉलपेपर भी हैं, थीम्स भी हैं। और यहाँ पे हमने इसको सेट करने के बाद एक अगला ऑप्शन हमें यहाँ पे देखिए, मैं दिखा देता हूँ आपको, पर्सनलाइज पे जाएंगे और यहाँ पे मिल जाएगा। आ, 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 हम्म, हम्म। ये देखिए मैंने विंडोज़ सेवन यहाँ पे सेट कर लिया। अब विंडोज़ सेवन सेट करने के बाद यहाँ पे ये देखिए वॉलपेपर वही रहेगा। अब यहाँ पे मान लो हमें कि जैसे ये दिख रही है टास्क बार, टास्क बार इसको कहते हैं। टास्क बार का अगर हमें कलर चेंज करना है तो देखो दिख रहा है विंडो कलर, क्लिक करेंगे और यहाँ पे हम इसकी जो है देखो इस तरह सारे हमारे पास कलर आ चुके हैं। हम इसको जिस पे भी क्लिक कर देंगे, अप्लाई करेंगे, देखिए यहाँ पे हमने थोड़ा पिंक पे क्लिक किया है और यहाँ पे इसका थोड़ा सा कलर चेंज हो गया। जैसे मैं डार्क करूँगा यहाँ से इसको डार्क और भी कर सकते हैं, थोड़ा खुला कलर भी कर सकते हैं। देखिए वापस वही कलर हो जाएगा। देखिए ये थोड़ा डार्क हो गया है येलो, और देखिए येलो भी हम इसको कलर करना चाहते देखो येलो भी कर सकते हैं, येलो हो गया, ग्रीन करना चाहें ग्रीन हो गया। ये देखिए तो कोई भी कलर अगर आप यहाँ पर जो है सेलेक्ट करना चाहें वो कर सकते हैं। देखो ये लीजिए यहाँ पे अब मैं यहाँ पे पिंक कर लेता हूँ। ये देखिए अब हमारा पिंक हो गया है, लेकिन कर इसमें भी सेम चीज़ रहेगी, सेव चेंज करना ही पड़ेगा। क्लिक किया, ये रहा हमारा सेव चेंज। सेव चेंज होने के बाद बस अब आप इसे बंद भी कर सकते हो। ये लीजिए फिर है हमारा इसी में पर्सनलाइज में अगला ऑप्शन। फिर देखिए यहाँ पे कोई साउंड इफेक्ट वगैरह भी है तो वो साउंड इफेक्ट भी आप सेट कर सकते हो। जैसे ये साउंड है, देखिए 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 तो बहुत सारे छोटे छोटे साउंड आपको मामूली आवाज़ आ रही होगी, मैं आपको सुना देता हूँ। एक सेकंड, मुझे माइक निकालना पड़ेगा। ये देखिए, अब शायद आपको सुनाई आए। ये देखिए, मैं यहाँ पे टेक्स्ट पे क्लिक करूँगा। हाँ देखिए, ये लीजिए, देखिए, तो यहाँ से जो भी हम सेट करना चाहें वो सेट हो जाता है। देखिए बैटरी अलार्म है बहुत सारे, यहाँ पे हम बहुत सारे साउंड इफेक्ट मिल जाते हैं। जब हम कोई भी वर्क करेंगे तो उसमें ओपन ऑफ करने में यहाँ पे हमें दिखाई देगा। देखिए, हाँ, तो ये हमने ऐसे उसको ओपन कर लिया। अब हम यहाँ पे कोई एक इफेक्ट ले लेते हैं, जैसे आ, जैसे मैंने ले लिया ब्लॉक वॉकआउट। ये देखिए, इसमें तो कोई साउंड आपको इफेक्ट जैसे आ, ये अच्छा साउंड इफेक्ट रहेगा। रिस्टोर डाउन का होता है जैसे कि आ, ये लीजिए, ये तो वर्क भी नहीं कर रहा है। हाँ देखिए, थोड़ा सा साउंड आता होगा आपको। ये देखिए, हाँ, ये साउंड हम अच्छा टेस्ट पे कर लेते हैं। तो साउंड सेटिंग यहाँ से आप इजीली कर सकते हो। और फिर इसको अप्लाई करने के लिए ओके, जैसे बंद कर दिया। देखिए अब इसको ओपन करें, देखिए तो हमें ऐसा थोड़ा सा साउंड इसका सुनाई देता है। फिर हमारा अगला इसी में देखिए लास्ट स्क्रीन सेवर है। तो स्क्रीन सेवर को भी हम यहाँ पर वर्क कर सकते हैं। स्क्रीन सेवर का मतलब होता है जैसे कि आपको कहें, जब आप स्क्रीन पर वर्क कर रहे हैं और करते करते अगर आप कुछ समय के लिए स्क्रीन को जैसे हाल में है उसमें अगर छोड़ देते हो तो ये स्क्रीन जो है अपना कुछ नया लुक दे देती है। जैसे कि स्क्रीन सेवर में देखो अभी नन है, तो नन का मतलब होता है अभी यहाँ पे कुछ भी सेटिंग नहीं है। जैसे थ्री डी टेक्स्ट है, देखिए ये देखिए आपको यहाँ पे थ्री टेक्स्ट दिख रहा होगा। अगर आपको यहाँ पे अपना नाम भी सेट करना है थ्री डी टेक्स्ट में तो आप वो कर सकते हैं। सेटिंग में जाएंगे इसलिए, और यहाँ से अपना जैसे जैसे यहाँ पे नाम दिया हुआ है, मैं यहाँ पे नाम दे देता हूँ APITC, ये दे दिया मेरा नेम यहाँ पे। और यहाँ से जो है इसको मैं ओके कर लूँगा। देखिए यहाँ पे आपको आइकन दिख रहा होगा, प्रीव्यू यहाँ पे से हम आपको दिखा देंगे। देखिए APITC यहाँ से आते आते दिख रहा होगा। तो जैसे कि यहाँ पे एक टाइम सेट होता है, देखिए ये लिखा है ना वेट फॉर कितना मिनट, वन मिनट लिखा होता है। मिनट पे क्लिक करेंगे, आ, कम से कम टाइम यहाँ पे वन मिनट होता है। और फिर मैं यहाँ पे जैसे इसको अप्लाई कर दूँगा, अप्लाई, तो ओके करने के बाद जब मेरा एक मिनट यहाँ पे हो जाएगा ईज़िली तो ये वर्क करने लगेगा। ओके कर दूँगा मैं। आ, और दूसरा भी बता देता हूँ मैं आपको, ब्लैंक है। ब्लैंक का मतलब होता है कुछ भी ना दिखे, आ, जैसे आ, बंद हो जाए तो स्क्रीन जो है एक तरह से कहा जाए बंद हो जाती है स्क्रीन, तो ब्लैंक टाइप का भी दिखेगा आपको। दूसरा है बबल्स, इसमें ऐसे बबल्स टाइप के आपको दिखाई देंगे। देखिए जैसे प्रीव्यू में दिखा दूँ, बबल मैंने सेट कर दिया तो इस तरह से आपको बबल्स दिखेंगे उड़ते हुए। देखिए तो ये आ, हमारे स्क्रीन में स्क्रीन सेवर्स होते हैं जिनको हम सेट कर सकते हैं ईज़िली।
ये सारी सेटिंग्स हैं जिनको आप इजीली कर सकते हो। तो ये हमारा स्क्रीन सेवर हो गया। बबल्स के अलावा देखिए कोई फ़ोटो वगैरह भी अगर आप इसमें सेट करना चाहें तो देखिए यहाँ पे एक फ़ोटो सेट है, आ, तो वो फ़ोटो भी इसमें हो जाएगी। देखिए रिबन्स भी हैं तो रिबन्स भी बनेंगे, देखो ये ऐसे इस तरह से रिबन्स बनेंगे, देखिए ये देख सकते हैं। तो ये डिज़ाइंस है उसमें होगा। हाँ, और अगर जैसे ही आप करने के बाद अगर आप माउस का यूज़ करोगे या कीबोर्ड का कुछ भी बटन प्रेस कर दोगे तो ईज़िली हट जाएंगे। ऐसे ये देखिए मैंने माउस को इधर उधर किया तो ये दोबारा से हट जाएगा। तो ये एक प्रकार का स्क्रीन सेवर ही है, आप इसे ईज़िली कर सकते हो। यहाँ पे किसी की मैंने जैसे कि थ्री टेक्स्ट कर दिया था, हाँ मैं इसको नन कर देता हूँ। अगर आप भी इसको अप्लाई करना चाहते हैं तो इसलिए इसको ऐसे सीख सकते हो और ओके कर दोगे तो वो आपका सेव हो जाएगा। तो यहाँ तक का ये सारी चीज़ें हमारे स्टार्टिंग टू एंड तक था हमारा राइट क्लिक तक ये हो गया। तो आज का हमारा वीडियो जो था काफ़ी लंबा हो गया वीडियो। आशा करते हैं आप लोग बहुत सारी चीज़ें सीख गए होंगे। अगर जिन चीज़ों को आप नहीं सीख पाए हैं तो वीडियो को थोड़ा रुक रुक कर भी देखेंगे तो आप को वापस से इन सारी चीज़ों को सीख पाएंगे दोबारा से। और इसमें जो भी डाउट्स हों आप हमें जो है कमेंट में लिख भेजिए। आशा करते हैं आपको आज का वीडियो पसंद आया होगा। चलिए फिर मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में। अगले वीडियो में हम जो है बात करेंगे आ, आ, कुछ नए टॉपिक के बारे में, जिसमें हम आपको कुछ नई चीज़ों को सिखाएंगे। आज के लिए बस इतना ही। Thank you all of you, good night.